नमस्ते, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए दोस्तों, अभी जो है केंद्र सरकार के द्वारा एक बहुत ही अहम फैसला लिया गया है और इसके माध्यम से कहा गया है कि जो भी राशन कार्डधारी हैं उनको जो है सीधे लाभ यहाँ पे पहुँचेगा। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि अगर आप भी राशन कार्डधारी है तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया खुशखबरी है। इस वीडियो को शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है और ऐसे ऐसे वीडियोज बनाने के लिए बहुत ज़्यादा एनर्जी देता है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। देखिए, आप सभी जानते हैं कि अगर आपके पास राशन कार्ड है तो उस राशन कार्ड से जो है आपको राज्य सरकार द्वारा बहुत ही कम दरों पे राशन प्रोवाइड किया जाता है। जैसे कि हम आपको बताना चाहेंगे, जैसे कि आपको गेहूं और चावल यहाँ पे दिया जाता है। गेहूं की रेट I think दो से तीन रुपया रहता है और इसी के बीच जो है चावल का भी रेट रहता है और आपको जो है यहाँ पे डीलर के माध्यम से अनाज दिया जाता है। अब यहाँ पे दोस्तों आपको हम बता दें कि इससे पहले एक अपडेट आया हुआ था बिहार में, जैसे कि आप सभी को मैंने वीडियो के माध्यम से बताया था कि अगर आप भी राशन कार्ड धारी है, इनकेस आपको मान लीजिए राशन की कमी होने के चलते राशन नहीं दिया जाता है, आपको खाद्यान्न प्राप्त नहीं हो पाता है, तो उस कंडीशन में सरकार जो है डीएम के माध्यम से आपको उसका जो पैसा है वो पैसा प्रोवाइड करेगी, जिसमें आपका जो भी धान गेहूं अधिप्राप्ति होती है उसका जो भी रेट होगा उसके सवा गुना के हिसाब से जो है प्रति किलो के हिसाब से आपको यहाँ पे पैसे आपके जो भी आ, आ, राशन कार्ड में लिंक खाता है उसमें भेजे जाएंगे। लेकिन अभी जो है ये जो अपडेट निकल के आया हुआ है केंद्र सरकार से निकल के आया हुआ है और इसका जो लाभ है सीधे आपको इक्यासी करोड़ पैंतीस लाख राशन कार्ड धारियों को मिलेगा, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि पूरे भारत में इक्यासी करोड़ पैंतीस लाख जो है राशन कार्ड धारी है, जिस जिसमें से नौ करोड़ केवल जो है बिहार के राशन कार्ड धारी है। हम बिहार का ज़्यादा वीडियो बनाते हैं तो इसलिए बिहार का भी इसमें इंक्लूड कर देते हैं। तो बिहार में जो है नौ हज़ार से भी ज़्यादा यहाँ पे राशन कार्ड धारी हैं जिनको जो है राशन के माध्यम से जो भी बेनिफिट होता है उनको दिया जाता है। अब यहाँ पे कैबिनेट में जो फैसला लिया गया है इसके तहत कहा गया है कि जो भी आप लोगों को फ्री में चावल मिलता है, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि प्रधानमंत्री गरीब अन्न योजना के तहत आपको जो है फ्री में पाँच किलो प्रति सदस्य के हिसाब से चावल दिया जाता है, जिसके लिए कोई भी आपको सरकार को चार्ज नहीं देना होता है, मतलब कि एक टोटली जो है फ्री होता है। अब इसको लेकर जो है कैबिनेट में मंजूरी मिली हुई है कि ये राशन जो है अब आपको दिसंबर 2023 तक दिए जाएंगे। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि अभी तक जो है इसका जो लास्ट डेट रखा गया था दिसंबर 2022 रखा गया था, इससे पहले जो है सितंबर दो तक रखा गया था, लेकिन तीन महीना इसको बढ़ाया गया, दिसंबर 2022 तक रखा गया था, लेकिन अभी जो है इसको दिसंबर 2023 तक बढ़ा दिया गया है। यानी कि पूरा एक साल तक जो है फिर से आपको फ्री में यहाँ पे जो गरीब अन्न योजना है उसके तहत आपको यहाँ पे चावल दिए जाएंगे। तो है ना कमाल का अपडेट दोस्तों। अगर आप भी राशन कार्ड धारी हैं तो इस वीडियो को जरूर देखिएगा और साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा, क्योंकि जो भी राशन कार्ड धारी होंगे उनको जो कहीं ना कहीं बेनिफिट मिलने वाला है। साथ ही साथ दोस्तों आपको हम बता दें कि राशन कार्ड से जो है समय समय पर आपको बेनिफिट मिलता रहता है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि आपके पास राशन कार्ड है तो आपको राशन तो सस्ते दर पर मिलता ही है, साथ ही साथ राशन कार्ड जो है एक एड्रेस प्रूफ के रूप में भी काम करता है और समय समय पे जो है सरकार आपको यहाँ पे पैसे देती है। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि राशन कार्ड धारियों को कोरोना के समय जो है एक हज़ार रुपये की सहायता राशि सीधे उनके लिंक खाते में दी गई थी। तो इस तरह से अपडेट निकल के आ रहे थे। इसको आप वेरीफाई करने के लिए पीआईबी जो इंडिया का ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है वहाँ पे जा सकते हैं। जैसे देख सकते हैं कि यहाँ पे पीआईबी ट्विटर हैंडल के माध्यम से यहाँ पे जानकारी दिया गया है और इसमें जो है एक वीडियो भी जारी किया गया है, इसको आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं। तो इतना समझिए कि अब जो आपको फ्री में यहाँ पे राशन दिया जा रहा था प्रति सदस्य पाँच किलो, आपको जो है दिसंबर 2023 तक दिए जाएंगे। और ये जो है लाभ बिहार के 9 करोड़ राशन कार्ड धारियों को मिलने वाला है। जैसे कि बिहार में आप सभी जानते हैं कि 9 करोड़ के समथिंग जो है राशन कार्ड धारी है, जिनको ये लाभ जो है सीधे मिलेगा। अब यहाँ पे दोस्तों आपको बता दें कि जो सरकार की तरफ से आपको जो दो रुपये तीन रुपये करके राशन मिलते हैं वो तो मिलेगा ही, साथ ही साथ पाँच किलो फ्री चावल जो है आपको एक सालों तक मिलेगा। तो कहीं ना कहीं सपोर्ट मिलेगा और कहीं ना कहीं मतलब अच्छा एक मतलब सरकार का हम कदम इसको मान सकते हैं, क्योंकि चावल या फिर गेहूं जो भी खदान होता है बहुत ही बढ़िया होता है और ये सबके लिए ज़रूरी है, ठीक है। तो इसलिए इसको अच्छा हम मान सकते हैं। सरकार का जो भी फैसला है बहुत ही बढ़िया फैसला है। और आप इसके बारे में क्या सोचते हैं नीचे आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं।